Hello guys welcome back to my channel chemistry 27 तो आज मैं आप सबके साथ फिर से सॉलिड स्टेट की एक वीडियो शेयर कर रही हूँ, जो कि इस चैप्टर की लास्ट वीडियो है। और इस चैप्टर को जिन बच्चों ने इंडिविजुअली सारी वीडियोस देखी होंगी, जो इस चैप्टर के सारे सारे ईच एंड एवरी टॉपिक को मैंने कवर किया है, मैंने इस अप्रॉक्सीमेटली पाँच या छः वीडियोस जो है अपने चैनल पर अपलोड करी हैं, जिसमें से आपको सब, सारा सबका एक्सप्लेनेशन और कुछ ऐसी न्यूमेरिक प्रॉब्लम्स भी मैंने सॉल्व करी हैं कुछ वीडियो में। तो आपको वो सब मिलेगा। लेकिन इस चैप्टर से रिलेटेड वन शॉर्ट वीडियो भी मैं आपके साथ जल्द ही शेयर करूँगी। तो चलिए आइए देखते हैं कि इस चैप्टर में अब जो हमारी रिमेनिंग टॉपिक्स हैं वो क्या हैं। तो मैंने यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं लिखा हुआ है डोपिंग, ठीक है। तो लास्ट जो हमारी वीडियो थी उसमें मैंने आपके साथ शेयर की थी explanation insulator, conductor and semiconductors की। तो मैंने आपको बताया था कि semi conductors basically commercial basis पे काफ़ी इंपॉर्टेंस रखते हैं। तो क्यों क्यों रखते हैं? क्योंकि भाई हम उनकी जो कंडक्टिविटी होती है वो हम कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो जो सेमीकंडक्टर्स होते हैं उनके अंदर एक प्रोसेस होती है जिसको हम बोलते हैं डोपिंग, ओके। जो डोपिंग होती है वो बेसिकली इलेक्ट्रॉन रिच या फिर इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट हो सकती है। क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन से रिलेटेड मतलब आप इसके अंदर एक इम्प्योरिटी डाल रहे हैं एक, तो इसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रॉनिक इम्प्योरिटी, ठीक है। जो सेमीकंडक्टर्स होते हैं वो टू टाइप के होते हैं, इंट्रिंसिक एंड एक्सट्रिंसिक। देखिए जो इंट्रिंसिक कंडक्टर होते हैं सेमीकंडक्टर्स, वो प्योर सेमीकंडक्टर्स होते हैं, उनके अंदर कोई इम्प्योरिटी नहीं होती लाइक सिलिकॉन, जर्मेनियम। और एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर कंडक्टर जो होते हैं वो इम्प्योर सेमीकंडक्टर होते हैं और इनकी ही डिटेल हम इस वीडियो में आपको शेयर करेंगे। N type and P type, ठीक है, इसकी ही डिटेल हम पढ़ने वाले हैं N type and P type की। एक्सट्रिंसिक का मतलब होता है कि उसमें कोई इम्प्योरिटी आपने मिला दी। और ये जो इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स होते हैं इसमें क्या होता है बेसिकली कि जो इसकी मान लीजिए कि आपने टेम्परेचर ज़ीरो रखा हुआ है तो इसकी कंडक्टिविटी भी ज़ीरो होगी, लेकिन जैसे जैसे आप टेम्परेचर को रेस देते हैं, टेम्परेचर बढ़ाते हैं, तो जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उनका वो एक्साइट होते हैं, उन्हें एनर्जी मिलती है। तो इसमें क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन के एक्साइटमेंट से कंडक्टिविटी बढ़ती है। तो यानी कि बेसिकली ये टेम्परेचर आपने देखो जिसको आप कह सकते हैं कि थर्मल कंडक्टिविटी इसकी इंक्रीज होती है, ठीक है। तो अभी हम इसकी डिटेल पढ़ने वाले हैं एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर्स की, N type and P type. तो गाइज अब हम पढ़ेंगे पी टाइप सेमीकंडक्टर्स को, ठीक है। तो पी टाइप, इसका नाम स्टार्ट हो रहा है पी से, पी मीन्स पॉजिटिव, ओके, ठीक है। पॉजिटिव चार्ज जो है जब वो एक्सेस में प्रेजेंट होता है तो आप उसको कहते हैं पी टाइप सेमीकंडक्टर्स, यानी कि एक इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी वाली इम्प्योरिटी है ये। तो बेसिकली जो पॉजिटिव चार्ज है वो इलेक्ट्रॉन डिफिशियंसी के लिए ए, मतलब यूज़ हो रहा है। तो इसको हमने पॉजिटिव के लिए पीस यहाँ पर इसके नाम में रखा हुआ है, ठीक है? तो जो इलेक्ट्रॉन डिफिशियंसी क्रिएट होती है उसको हम बोलते हैं कंडक्टर्स की लैंग्वेज में होल, ठीक है? यानी कि इलेक्ट्रॉन की वैकेंसी, इलेक्ट्रॉन एक वैकेंट स्पेस जनरेट कर देता है, ठीक है? अब देखिए यहाँ पर आइए हम देखते हैं कि किस तरह से आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ये एक परफेक्ट क्रिस्टल है, ठीक है? ये एक सिलिका का एक परफेक्ट क्रिस्टल है। यहाँ पे आपको पता है कि ये जो आपका एस आई है, जो सिलिकॉन है, वो क्या करता है, वो चार बॉन्ड बनाता है। वो पी ब्लॉक एलिमेंट्स में है और ग्रुप फोर्टीन में रखा हुआ है, ठीक है? इसकी वैलेंसी कितनी होती है, फोर, कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, तो इस तरह से जो और भी इसके मेंबर्स हैं तो सबकी वैलेंसी फोर होती है, ठीक है? ये एक परफेक्ट क्रिस्टल है, इसमें कोई भी इम्प्योरिटी नहीं है, ठीक है? तो हम इसको इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर कहेंगे। अब इस इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर को हम एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर बनाएंगे। वो कैसे बनाएंगे कि मान लीजिए कि हम इसके अंदर इम्प्योरिटी ऐड करेंगे, इम्प्योरिटी ऐड करेंगे तो हमको इसमें ऐसी इम्प्योरिटी ऐड करनी है जिससे इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाए। तो बेसिकली क्या होगा कि यहाँ पर मैंने क्या किया हुआ है कि ये एक जो हमारा परफेक्ट क्रिस्टल था जो ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट्स के बना हुआ था, हमने ग्रुप थर्टीन यानी कि जिसकी वैलेंसी थ्री थी, जो तीन बॉन्ड बनाता है, वो ऐड कर देंगे। तो जब हम ऐड करेंगे, यहाँ पे आप देख रहे हैं, तो ये ऐड करने के बाद क्या होगा, भाई ये ग्रुप थर्टीन एलिमेंट है, तो ये कोई भी ग्रुप थर्टीन एलिमेंट है, इंडियम ही आप ले सकते हैं इसके अंदर एग्जाम्पल। आप मान लीजिए मैंने इसके अंदर इंडियम मिलाया है, तो मिलाने के बाद क्या हो रहा है <clears throat> कि वो तीन बॉन्ड बना रहा है। अब जब तीन बॉन्ड बना रहा है तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर क्या हो जा रहा है, स्पेस क्रिएट हो जा रहा है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की कमी हो जा रही है। तो इलेक्ट्रॉन की कमी होने से क्या जनरेट हो रहा है, होल जनरेट हो रहा है। तो इसको इस तरह की जो इम्प्योरिटी हम ऐड करते हैं, यानी कि ग्रुप फोर्टीन वाले जो आपके क्रिस्टल्स हैं उसमें से एक आप एलिमेंट निकाल कर ग्रुप थर्टीन को आप ऐड करते हैं तो इलेक्ट्रॉन की डिफिशियंसी क्रिएट हो जाती है, पॉजिटिव चार्ज बन जाता है जिसको हम होल कहते हैं। तो इस टाइप के सेमीकंडक्टर्स को आप बोलते हैं पी टाइप सेमीकंडक्टर्स, ठीक है। जो पी टाइप सेमीकंडक्टर्स होते हैं, आप यहाँ पे मैंने आ, मतलब कि मैंने यहाँ पे ये भी एक्सप्लेन किया है कि ये बेसिकली आप इन इंट्रिंसिक से एक्सट्रिंसिक बना रहे हैं। तो अब हमारा नेक्स्ट है एन टाइप सेमीकंडक्टर्स। जो हमारा एन टाइप सेमीकंडक्टर्स है तो यहाँ पर एन स्टैंड्स फॉर निगेटिव, ठीक है, यानी कि यहाँ पर ये इलेक्ट्रॉन रिच इम्प्योरिटी है जहाँ पर निगेटिव चार्ज एक्सेस में हो जाता है। तो हमने जो हमारा परफेक्ट क्रिस्टल था, ठीक है, सॉरी फॉर this, तो जो हमारा परफेक्ट क्रिस्टल था वो क्रिस्टल जो है <clears throat> यहाँ पे मैंने बनाया हुआ है तो ये हमारा किसका था? ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट है, ठीक है, सिलिकॉन। अब हमने यहाँ पर ग्रुप फिफ्टीन एलिमेंट से, ग्रुप फिफ्टीन जो हमारा है, जो नाइट्रोजन, फास्फोरस, आर्सेनिक, ये इसकी जो वैलेंसी कितनी होती है, पाँच होती है, यानी कि ये पाँच बॉन्ड बनाने के लिए कैपेबल है। तो उसके साथ हम इसको ऐड करेंगे, ओके। तो अब हम डोपिंग करेंगे आर्सेनिक की, यानी कि अगर हम एक सिलिका के सिलिकॉन के मॉलिक्यूल को हटा के हम क्या करते हैं कि अगर हम आर्सेनिक डाल दें तो आर्सेनिक के अंदर तो कितनी कैपेबिलिटी है पाँच बॉन्ड बनाने की। तो ये देखिए एक दो तीन चार, चार बॉन्ड बनाया इसने, ठीक है, चार बॉन्ड बनाया, लेकिन एक इलेक्ट्रॉन इसका जो है वो क्या हो गया, बच गया, तो एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा हो गया इस क्रिस्टल सिस्टम में। तो हमने डोपिंग करी यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की एक्सेस वाले एलिमेंट की, ठीक है। तो इस तरह की जो इम्प्योरिटी होती है, जनरेट होती है, तो वो बनाते हैं एन टाइप semiconductors, ठीक है। तो हमने पी टाइप यानी कि पॉजिटिव चार्ज की excess, N type negative charge की एक्सेस, इस टाइप से हमने semiconductors देखे।